जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे C W C league two one day का जो मुकाबला खेला जाएगा मॉर्निंग में स्कॉटलैंड वर्सेस नामीबिया के साथ। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। अब दोस्तों बात करूं यहाँ पे प्लेइंग इलेवन को लेके, तो बहुत ही बड़ा क्वेश्चन मार्क यहाँ पे लगा है। रीजन, पिछले मैच में जब स्कॉटलैंड की टीम नेपाल के सामने आई थी तो वहां पे अपने स्टार प्लेयर एक तो जॉर्ज मुनसे, दूसरा काइल कोएट्जर, तीसरा यहाँ पे शरीफ को, उसके अलावा आप कह सकते हो गेंदबाजी में भी एक आध और रिस्क लिए थे। मतलब अपने मेन मेन चार पांच प्लेयर को उन्होंने बैठाया था, बैठाया था इन द सेंस की रेस्ट दिया हुआ था। तो स्कॉटलैंड की टीम वही अप्रोच लेके यहाँ भी आएंगी या फिर वो सारे प्लेयर को फिर से प्लेइंग इलेवन में जगह देंगी, वो क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। तो लेट चेंजेस जो भी होंगे उसका अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा। अगर फिलहाल बात करूं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन को लेके, तो स्कॉटलैंड की तरफ से आपको दिख सकते हैं C McBride, Richie Berrington open किए हुए थे, Thomas Athevandran, Matthew Cross, Brandon McMullen, C Greaves, Michael Leask, Jack Jarvis, Mark Yates, C Sole, Hamza Tahir. अब मुझे यहाँ पे हमजा ताहिर का भी रोल समझ नहीं आ रहा है कि अच्छे गेंदबाज हैं, पता नहीं इनको अब टीम एक ओवर, दो ओवर, तीन ओवर ही क्यों दे रही है, जबकि ये स्टार्ट ऑफ द सीजन और मिड ऑफ द सीजन में आठ से दस ओवर तक डालते थे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, तीन इनके स्टार प्लेयर मुंसे, शरीफ और कैले कोएट्जर स्क्वाड में मेंशन है, खेलेंगे कि नहीं ये प्लेइंग इलेवन आने के बाद ही मालूम चलेगा। नामीबिया की तरफ से बात करूँ तो आपको दिखेंगे लोहांद्रे, फिर आपको दिख जाएंगे Carl Bristock, M van Lingam, G Erasmus, J Nico Loftie-Eaton, Zane Green, Pikkie France, Ruben Trumpelmann, Bernard Lungameni. उसके अलावा यहाँ पे आपको जे फ्रेलिंग अगर खेलते दिखे तो जरूर बैक कीजिएगा, थोड़ा सा इंजरी कंसर्न्स है इनके साथ। पॉइंट्स टेबल में अगर हम बात करेंगे तो स्कॉटलैंड की टीम है सबसे ऊपर, चौंतीस मैच में तेईस जीते हैं, नौ हारे हैं, दो इनका नो रिजल्ट रहा है। बात करूं नामीबिया को लेकर, तैंतीस मैच में अठारह जीते हैं, चौदह हारे हैं, एक इनका नो रिजल्ट रहा है। दोनों टीम की अगर हम लास्ट मैच के ऊपर ध्यान देंगे तो लास्ट मैच नामीबिया की जो टीम है वो नेपाल के साथ खेल के आ रही है, जहां पे नेपाल की टीम ने इनको फेंटी दी थी। बल्लेबाजी में लोहान किए थे इकतालीस, कार्ल ब्रिस्टॉक बीस, माइकल वन लिंगम अच्छे बल्लेबाजी कर रहे हैं रिसेंटली, बाईस रन किए हुए थे। जी रेसमस पंद्रह, निको लॉफ्टी-ईटन पंद्रह, जेन ग्रीन बेहतरीन पचहत्तर किए थे, पिकी वाई फ्रेंस उनचास और ट्रम्पलमैन चौबीस किए हुए थे।
बात करूं गेंदबाजी में तो रूबेन ट्रम्पलमैन 10 ओवर इकहत्तर रन तीन विकेट, लुंगामनी आठ ओवर सैंतीस रन एक विकेट, उसके अलावा बर्नर दस ओवर बयालीस रन दो विकेट, पिकी वाई फ्रेंड्स दस ओवर अंठावन रन एक विकेट, इरेस्मस दो ओवर तीन गेंद अठारह रन जीरो विकेट, कार्ल दो ओवर छह रन जीरो विकेट। अब इनके एक प्लेयर है जे निको लॉफ्टी इटन, अब वो देखो यार कभी डाल देगा आठ ओवर, कभी डेथ में गेंदबाजी करने आ जाएगा, कभी बिल्कुल ही स्पेल नहीं डालता है, तो पता नहीं वहाँ पे टीम उनको लेके क्या सोच रखती है। डेथ बॉलिंग को लेके बात करें तो आपको मोस्ट ऑफ द चांस दिखेंगे ट्रम्पलमैन, लुंगमनी, कभी कभार आपको यहाँ पे कोई भी अनएक्सपेक्टेड दिख सकते हैं। अब आइए हम बात करते हैं सामने वाली जो टीम होंगी स्कॉटलैंड, उनका लास्ट मुकाबला। तो नेपाल की टीम ने उनको भी तीन विकेट रन दिए। पता है क्यों? नेपाल का होम ग्राउंड है कीर्तिपुर और इनके जो स्टार प्लेयर हैं संदीप लामिछाने, वो अब खेल रहे हैं। बल्लेबाजी में क्रिस्टोफर मैकब्रीड के थे बाईस रन, बेडिंगटन उन्नीस, थॉमस उन्नीस, एम क्रॉस दो, ब्रेंडन मैकमुलन बाईस, सी ग्रिप सोलह, माइकल लिस्क के थे एक सौ सात रन पचासी बॉल में, जैक जर्विस छब्बीस, मार्क यट बीस, सोलह पाँच किए थे। गेंदबाजी में बात कर लूँ तो सीपी सोले दस ओवर बहत्तर रन तीन विकेट, ब्रेंडन मकमुलन नौ ओवर उनचालीस रन जीरो विकेट, मार्क यट दस ओवर तैंतालीस रन तीन विकेट, लिस्क दस ओवर चौवन रन एक विकेट, बाकी जैक जर्विस चार में बत्तीस, हमजा ताहिर एक में ग्यारह, सी ग्रिप्स यहाँ पे तीन में उन्नीस रन दिए हुए थे। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले सोले मकमुलन दिख जाएंगे, कभी कभार टीम यहाँ पे एक आध ओवर मार्क यट से भी डेथ में करवा लेती है। अब यहाँ पर अगर हम बात करेंगे players to watch batting section में तो आपको दिखेंगे यहाँ पे जी रेसमस लास्ट के दस मैच में तीन सौ उन्नासी रन किए, फोर्टी सेवन का बैटिंग एवरेज, सत्तर का स्ट्राइक रेट है। माइकल वन लिंगन दस मैच तीन सौ बासठ रन, चालीस का बैटिंग एवरेज और यहाँ पे अट्ठासी का इनका बैटिंग एवरेज है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे सामने वाली टीम जो होंगी कौन सी, स्कॉटलैंड, तो उनके तरफ से मैकलियोड तो स्क्वाड में ही नहीं है। मुनसे पाँच मैच दो सौ इक्कीस रन, पचपन का बैटिंग एवरेज, एक सौ सोलह का स्ट्राइक रेट है। गेंदबाजी में बात कर लेंगे तो रबिन ट्रम्पलमैन दस मैच इक्कीस विकेट, इकोनॉमी पाँच दशमलव दो एक का स्ट्राइक रेट चौबीस के आसपास। लुंगामनी दस मैच सत्रह विकेट, इकोनॉमी साढ़े चार का स्ट्राइक रेट तीस के आसपास। मार्क यट दस मैच चौबीस विकेट, इकोनॉमी साढ़े तीन का स्ट्राइक रेट साढ़े तेईस के आसपास। शरीफ नौ मैच तेरह विकेट, इकोनॉमी साढ़े चार के आसपास और स्ट्राइक रेट तैंतीस दशमलव छः एक का। दोस्तों ध्यान रखिएगा, स्ट्राइक रेट का मतलब ये होता है कि नॉर्मली इतने बॉल में जाके इनको विकेट मिल जाता है। अगर आपसी बैटल के ऊपर हम ध्यान देंगे तो हम देखेंगे कि लास्ट के पाँच में से चार दफ़ा स्कॉटलैंड की टीम विन की है और एक दफ़ा नमीबिया की टीम विन की है। बट मैं आपको बोलूँगा कि अभी वाली जो स्कॉटलैंड की टीम है, अगर मान लो शरीफ फिर क्वाइटजर और मुनसे नहीं खेलती हैं तो आप एक बराबरी का बैटल मान के चल सकते हो। पंद्रह फरवरी 2023 को जो बैटल हुआ था वहाँ पे नामीबिया पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे एक सौ तिरपन रन, जहाँ पे लोहांद्रे किए थे चौवन रन। इसके अलावा कार्ल ब्रिस्टॉक किए थे चार रन, माइकल वन लिंगम चार, इरेस्मस जीरो, जे निको लॉफ्टीटन जीरो, जैन ग्रीन पच्चीस रन, पिकी वे फ्रेंड्स ग्यारह, बर्नार्ड तीस किए हुए थे। उसके अलावा रूबेन यहाँ पे छः किए थे, लुंगमनी एक और वेन सिंकांगो एक किए थे।
गेंदबाजी में यहाँ पे मकमुलन विकेटलेस गए थे, शरीफ आठ ओवर उनतीस रन तीन विकेट, मार्कियट नौ ओवर तीस रन तीन विकेट। ध्यान रखिएगा लिस्ट के ऊपर बैक टू बैक अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। आठ ओवर दो गेंद चौबीस रन चार विकेट, हमजा ताहिर तीन में पंद्रह और ग्रिप्स चार ओवर तेईस रन जीरो विकेट। बल्लेबाजी में मुंसे और कर्जर ने मैच को समाप्त कर दिया था। और अगर वेन्यू को लेकर बात कर लेंगे तो कीर्तिपुर में मुकाबला होगा, जहां पे भले ही आपको बॉलिंग फ्रेंडली विकेट दिख रहा हो, लेकिन मैं देख रहा हूं कि लास्ट के कुछ तीन चार मैच से अच्छे रन बन रहे हैं, दो सौ अस्सी पचासी के आसपास चले जा रहे हैं। एवरेज स्कोर दो सौ सत्रह है, थोड़े बहुत ना के बराबर रन के चांसेस आपको दिखेंगे। पेसर्स वर्सेस स्पिनर में पेसर्स को यहाँ पे अच्छा मदद मिलता है। Top players at this venue based on last two years ODI matches में बात करेंगे, मुनसे एक मैच खेले एक सौ तीन की है। माइकल वन लिंगम का यहाँ पे दो मैच में अड़सठ दशमलव पाँच का बैटिंग एवरेज है। लिस्ट का दो मैच तिरपन दशमलव पाँच का बैटिंग एवरेज है। कर्जर एक में छियालीस, जेड ग्रीन दो में उनतीस का बैटिंग एवरेज है और यहाँ पे लोहांद्रे का दो में उनतीस का बैटिंग एवरेज है। अगर गेंदबाजी में बात कर लेंगे, मार्केट यहाँ पे दो मैच खेले, पर मैच तीन विकेट लिए हुए हैं, सोलह एक में तीन। माइकल लिस्ट दो मैच खेले, पर मैच दो दशमलव पाँच विकेट लिए हुए हैं। जेनिको लॉफ्टीटन दो मैच खेले, पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट लिए हुए हैं। रूबेन दो मैच पर मैच एक दशमलव पाँच विकेट और लुंगामनी दो मैच में पर मैच यहाँ पे जीरो दशमलव पाँच विकेट लिए हुए हैं। लास्ट के पांच ओडीआई मैच के अनुसार यहाँ पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है दो सौ सोलह का, एवरेज टोटल स्कोर है यहाँ पे दो सौ सत्रह का। Toss winners opt to bowl first eighty percent case में, मतलब पाँच में से चार दफा ऐसा हुआ है जो टीम टॉस जीता उसने पहले यहाँ पे बॉलिंग किया हुआ है और पाँच में से पांचों दफा ऐसा हुआ है जो टीम पहले बॉलिंग किया हुआ है उसने यहाँ पे मैच भी निकाला है। इसका मतलब टॉस जीतिए, बॉलिंग कीजिए, विनिंग परसेंटेज को बढ़ा लीजिए। बात करें दोनों टीम के लास्ट के पांच ओडीआई मैच में, तो नमीबिया की टीम ने लास्ट के पांच में से दो जीते हैं, दो हारे हैं, एक नो रिजल्ट। स्कॉटलैंड की टीम तीन विन किए हैं, दो यहाँ पे हारे हैं। और बात करें यहाँ पे अब सामने बैटल को लेकर मैंने आपको पहले ही बता दिया, लास्ट के पांच बैटल में चार दफ़ा स्कॉटलैंड, एक दफ़ा नमीबिया की टीम ने मैच निकाली है। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेकर। ध्यान रखिएगा जो हमारा विजन इलेवन का टीम होगा वो दुनिया के जो भी एप्लीकेशन पे आप खेलते हो वहाँ पे आपको ट्राई कर लेना है। लेकिन ध्यान रहे ड्रीम इलेवन के लिए मैं आपको वीडियो के लास्ट में एक पर्टिकुलर टीम दूंगा, उससे आपको ड्रीम इलेवन पे जीएल, मिनी जीएल और थोड़ा बहुत आपको एसएल वहाँ पे ज्वाइन कर लेना है। मैं आपको ड्रीम इलेवन का टीम सिर्फ और सिर्फ जीएल बेसिस पे ही टेलीग्राम पे भी और वीडियो में भी प्रोवाइड करवाता हूँ। हम बात करें विकेट के पीछे तो मैंने यहाँ पे एम क्रॉस को लिया हुआ है। बैटिंग में बात कर लेंगे तो मुनसे अगर खेलेंगे तो मैं जरूर लेके जाऊंगा। ऑप्शन में बात करें तो यहाँ पे जेड ग्रीन और लोहांद्रे को आप ट्राई कर सकते हो। मुनसे कॉर्जर खेलते हैं तो मैं इनको इन दोनों को लेके जाऊंगा, लेकिन कुछ भी न्यूज़ मेरे पास अभी तक निकल के नहीं आया है ये खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। अभी के लिए मैंने यहाँ पे इरेस्मस, बेरिंगटन और एम वन लिंगम को ट्राई किया हुआ है। आप एम वन लिंगम के जगह पर चाहो तो सी मैकब्रीड के साथ भी जा सकते हो।
ऑलराउंडर से बात करूँ तो मैंने यहाँ पे बी मैकमुलन, माइकल लिस्क को लिया हुआ है। उसके अलावा मैं लेके जाऊंगा पिकी वाई फ्रेंड्स को। अब आप यहाँ पे जे निको लॉफ्टी ईटन और जे फ्रेलिंग अगर खेल जाते हैं, निको लॉफ्टी ईटन तो खेलेंगे, मैक्सिमम चांसेस है। जे फ्रेलिंग अगर खेल जाते हैं तो आप बैक कर सकते हो। पहले आइए बॉलिंग सेक्शन में, शरीफ खेलेंगे तो हम जरूर लेके जाएंगे। अभी के लिए हम यहाँ पे सी सोले, मार्क यट, उसके अलावा बर्नार्ड और ट्रम्पलमैन को अपने टीम में जगह दिया हुआ है। एक प्लेयर जो मेरे नज़र में है वो है जे निको लॉफ्टी ईटन, मैं इनको अपने फाइनल टीम में हो सकता है जगह देते आपको दिखूँ। बात करूँ फाइनल टीम प्रीव्यू को लेके तो मैंने विकेट के पीछे एम क्रॉस को लिया है, बैटिंग में इरेस्मस, वेडिंगटन, एम वन लिंगम को लिया है। ऑलराउंडर में P Q I friends, B McMullen, Michael Leask, Sole, Mark Yates और यहाँ पे बी, बी बर्नार्ड स्कॉल्टिस के साथ ट्रम्पलमैन को अपने टीम में जगह दिया हुआ है। बात करूँ ड्रीम इलेवन को लेके तो मैंने विकेट के पीछे यहाँ पे एम क्रॉस को लिया हुआ है, बैटिंग से मैंने अपनी टीम में जगह दिए हुए हैं इरेस्मस को। बात करूँ ऑलराउंडर से तो मैंने अपनी टीम में जगह दिए हुए हैं यहाँ से माइकल लिस्क, मकमुलन, उसके अलावा जे निको लॉफ्टी ईटन, पिकी वाई फ्रेंड्स को। बॉलिंग में बात करूँ तो मैंने यहाँ पे बर्नार्ड को जगह दिया, फिर सोले को जगह दिया हूँ, ट्रम्पलमैन को जगह दिया हूँ, यहाँ पे मार्कियट को जगह दिया हूँ। लास्ट प्लेयर का जो कॉल होगा वो लुंगा मनी और यहाँ पे वेडिंगटन, इस दो में से मैं किसी एक के साथ जाने वाला हूँ। अभी के लिए मैंने अपने अपने टीम में यहाँ पे टी लुंगा मनी को जगह दिया हुआ है। तो ड्रीम इलेवन का जो अपना फाइनल टीम है वो आपके सामने कुछ ऐसा होगा। मैथ्यू क्रॉस, जी इरेस्मस, उसके अलावा P Q I friends, J Nico Loftie Eaton, Michael Leask, B McMullen. Bowling से बात करूँ लुंगामनी, बर्नार्ड ट्रम्पलमैन, सी सोले और मार्क यट को मैंने जगह दिया हुआ है। बात करूँ कैप्टन वीसी का कॉल तो कैप्टनसी अभी के लिए मैंने बी मकमुलन को दिया हुआ है। बीसी में यहाँ पे लिस्क या फिर जाऊंगा यहाँ पे मार्क यट या फिर इरेस्मस के साथ, कुछ अलग करना होगा तो मेरे नज़र में यहाँ पे आर ट्रम्पलमैन भी उसमें से एक ऑप्शन है। अभी के लिए मैंने कैप्टनसी यहाँ पे दिए हुए हैं मैक मैकमुलन को और वीसी मैंने दिए हुए हैं मार्क यट को। सेम मैं कैप्टन वीसी ड्रीम इलेवन पे भी दे के चलता हूँ। बाकी टॉस का इंतजार करेंगे, टॉस के बाद आपको बंचेज ऑफ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पे हमारे वीसी होंगे मार्क यट, कैप्टन हो जाएंगे बी मैकमुलन। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और समझदारी से दोस्तों मिनी जीएल जीएल में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कीजिए।